सना गाएं, सना गाएं, Aao Sana Gaiin अपने मसीहा की। Aao Sana Gaiin अपने मसीहा की। जो बचाता है वही देता है जिंदगी हमेशा की।
खुदावंद यीशु मसीह के पुरफज़ल जलाली और ख़ूबसूरत नाम में आप सबकी सलामती हो। मसीह में आपका खादिम Pastor Asif Haroon आपके साथ हूँ प्रोग्राम Aao Sana Gaiin के साथ। आप सबको आज का खूबसूरत दिन यानी मसीह का जी उठना, ईद क़यामतुल मसीह बहुत बहुत मुबारक हो। ये वो खूबसूरत दिन है जो पूरी दुनिया में सेलिब्रेट किया जा रहा है और सारी दुनिया में ये गवाही दी जा रही है कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है, वो फातेह है और उसकी कब्र खाली है और वो किबरिया की दाहिनी तरफ बैठा है। सो आपको इंट्रोडक्शन देने जा रहा हूँ आज की खूबसूरत शख्सियत का जो हमारे साथ हैं इस पुरमुसर्रत मौका पर। जी हाँ, खुदा के खादिम हैं, खुदावंद के परिस्तार हैं, जिनका बहुत मशहूर गीत आप सुनते हैं, यीशु तू मेरा ज़ोर बन जा। खुदावंद ने इनको बरकत दी है और इस गीत के वसीला से यकीनन आप सब ने भी बहुत बरकत पाई है। खुदा के खादिम अरसा चार साल से खुदावंद की परस्तिश कर रहे हैं और खुदावंद के नाम को जलाल दे रहे हैं। जी मेरी मुराद है जॉन ताज से। John Taj, welcome to the studios.
आमीन।
और मसीह का जी उठना आपको बहुत ज़्यादा मुबारक हो।
आपको भी मुबारक हो और मेरी टीम की तरफ से सर जी, यीशु मसीह के जी उठने और उसकी कब्र आज भी खाली है, आप सबको मुबारक हो।
Hallelujah, thank you so much brother.
hallelujah.
और इस पुरमुसर्रत मौका पर जॉन, मैं कलाम खुदा में से एक हवाला पढ़ना चाहूँगा, फिर हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं।
जी जी,
कुरिन्थियों के नाम का ख़त है, ये पहला ख़त है जो पौलुस ने लिखा, इसका पंद्रहवां बाब है और उसकी पहली दो आयात को मैं कलाम खुदा में से पढ़ना चाहूँगा। लिखा है, अब ए भाइयों, मैं तुम्हें वही खुशखबरी जताए देता हूँ जो पहले दे चुका हूँ, जिसे तुमने कबूल भी कर लिया था और जिस पर कायम भी हो, उसी के वसीला से तुमको नजात भी मिलती है, बशर्ते वो खुशखबरी जो मैंने तुम्हें दी थी याद रखते हो, वरना तुम्हारा ईमान लाना बेफायदा हुआ।
बेफायदा है।
हालेलुया।
हालेलुया।
अब ये कौन सी खुशखबरी है जिसकी पौलुस रसूल बात कर रहे हैं? अगर हम उस खुशखबरी की तरफ बढ़ें तो पहला कुरिन्थियों उसके पहले बाब की अठारहवीं आयत को जब पढ़ें तो यहां पर लिखा है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, मगर हम नजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है।
बेवकूफ। हालेलुया।
और यह है खुशखबरी।
सलीब का पैगाम कौमों के लिए, उम्मतों के लिए, दुनिया के लिए शायद ये हमाकत, हलाकत, बेवकूफ़ी का पैगाम है, लेकिन हम जितनों ने उसको कबूल किया है उनके लिए नजात का, खुशखबरी का कलाम है।
जी जी, ऐसे नजात हालेलुया,
और यही वो खुशखबरी है जिसकी पौलुस बात कर रहे हैं कि हम इस पर ईमान लाए हैं, इसलिए हमारा ईमान बेफायदा नहीं है, है ना।
ईमान बेफायदा ऐसे
और एक जगह पौलुस कहते हैं कि ना तो हमारा ईमान बेफायदा और ना हमारी मुनादी बेफायदा है, क्योंकि हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि यीशु जिंदा है, मुर्दों में से जी उठा है और उसकी कब्र खाली है।
जी, यीशु जिंदा है और उसकी कब्र आज भी खाली।
सो आप आज के पुरमुसर्रत मौका पर क्या कहना चाहेंगे?
आ, मैं यही कहना चाहूँगा कि हमारा कोई वजूद ना था और खुदा यीशु ने सूली पे जान दी और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे।
हम्म
और ये हमारे लिए सबसे बड़ी खुशखबरी है कि खुदावंद ने हमें जी उठ के निजात दी।
हम्म हम्म वाह।
और हम खुदावंद के जितने भी शुक्र करें उतना कम है, क्योंकि खुदावंद ने हमें एक वजूद दिया है।
वाह। अच्छा, ये आपकी जो बात है ना, वजूद दिया है, इसको मैं इस तरह से समझ रहा हूं कि ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे लोहे का एक टुकड़ा ले लेना, तो उसको अगर उसकी सुइयां बनाई जाएं तो वो शायद रुपयों में सेल होंगी, है ना।
जी जी, जी, ऐसे,
और अगर उससे कोई औजार बना दिया जाए तो वो शायद सौ में सेल होगा, है ना।
ऐसे, जी।
अगर उस लोहे को हम किसी भी अच्छी बिल्डिंग में लगा दें तो शायद वो हजारों में सेल होगा।
जी,
और अगर उस लोहे के टुकड़े को हम उठाकर जहाज में लगा दें तो लाखों करोड़ों में चला जाएगा।
तो वो करोड़ में
तो मैं इस बात को इस तरह से समझता हूं कि हम बेवजूद थे, हम बेवकूफ थे, हम नाउमीद थे, हम मायूस थे, लेकिन हमारी वर्द जो है वो यीशु मसीह ने बढ़ा दी है अपने कफारा के वसीला से, अपने फिदिया के वसीला से।
बेवजूद जी, हालेलुया, ऐसे, Hallelujah,
so God bless you. ये अच्छा पैगाम है आपकी तरफ से।
जी जी सर,
वाह, ग्लोरी टू गॉड।
खुदा यीशु का
सो जॉन, आज चूंकि आप हमारे साथ सेट पे मौजूद हैं और सारी दुनिया में मसीह के जी उठने को सेलिब्रेट किया जा रहा है, हम भी सेलिब्रेट कर रहे हैं और इस सेलिब्रेशन का हिस्सा है, तो मैं चाहूँगा कि इस ख़ास मौका पर आप अपनी गवाही ज़रूर शेयर करें कि किस तरह खुदावंद ने आपकी ज़िंदगी में काम किया।
हालेलुया, यस सर, मेरी गवाही कुछ इस तरह से है कि मैं गैर कौमों में काम करता था, उनके मज़ाहब में उनकी जो भी रसूमात थी उनमें शामिल होता था और यकीन जाने कि मुझे अपने ईमान के बारे में तो कुछ भी पता नहीं था, यहाँ तक कि मुझे दुआए रुबानी भी नहीं आती थी।
हम्म
इतना पता था कि हम मसीह हैं, बस बस इतना पता था, और इसके अलावा मुझे अपने ईमान के बारे में कुछ नहीं पता था।
हम्म नॉमिनल, हम्म
तो काफ़ी मतलब कि काफ़ी बहुत काम किया इनके साथ मैंने, को समझ ले कि मुझे सम टाइम मुझे ऐसा फील होता था कि जैसे मैं उन्हीं में से हूँ।
उन्हीं में से हैं, सही है।
तो लेकिन फिर भी खुदावंद ने काम लेना था।
खुदा की आंख आप पे थी।
हालेलुया।
हाँ। तो चूंकि खुदा की आंख आप पर थी और कलाम में लिखा है कि खुदा की आंख हर बेशकीमत चीज को देख लेती है, तो आप उसकी निगाह में ग्रां कदर हैं, उसको आपकी वर्द का पता था, इसलिए वो आपको परस्यू करता था।
जी। हालेलुया। ऐसे है सर जी। और जब मैंने वहाँ पे स्टडी क्लियर की, मैट्रिक मेरी क्लियर हो गई थी, क्योंकि मैं वहाँ पे अपनी खाला के घर रहता था, तो वहाँ पे मैंने स्टडी कर, करता था।
हम्म
तो जो मेरे जितने भी सारे दोस्त थे वो गैर मज़ाहिब के थे, तो उनके साथ मैंने काफ़ी मदद का काम किया और उनके मज़ाहब में ही मैंने बहुत इज़्ज़त पाई।
हम्म
तो फिर एक दफ़ा मुझे ख्वाब आया कि एक बुज़ुर्ग हैं, सफ़ेद उनकी दाढ़ी है, सफ़ेद पोशाक पहनी हुई है और हाथ में कलाम है और एक कमरा है, और कमरे में कभी उस कोने पे मैं जाऊं, कभी उस कोने पे जाऊं, और वो मेरे सब पीछे पीछे खुदा का कलाम लिए मुझे थमा रहे थे कि ये आप खुदा का कलाम पकड़ो, तो मैं नहीं पकड़ रहा था।
हम्म हम्म हम्म
तो इसी तरह काफ़ी कश्मकश रही और सामने झाड़ियाँ थी, मैं झाड़ियों में जाके छुप जाता, तो वो मेरे पीछे आ जाते झाड़ियों में, तो मैं झाड़ियों से बाहर निकल गया, तो फिर मेरे पीछे आ गए और आखिरकार उन्होंने मुझे कलाम खुदा का पकड़ा दिया।
हम्म हम्म
तो जब मैंने खुदा का कलाम पकड़ा तो मैंने फिर भी नहीं जाना कि ये ख्वाब मेरे आ, मुझे आया है, क्यों आया है। तो मैंने फिर भी मैंने अपना काम कंटिन्यू रखा। तो खुदा का फिर भी मैंने जानने की कोशिश नहीं की कि खुदा ने मुझे ये क्यों दिखाया ख्वाब। तो उसके बाद फिर जब मेरी वहाँ से मैट्रिक क्लियर हुई तो खुदा ने एक और ख्वाब दिखाया मुझे कि एक दरिया है और लोग कह रहे हैं कि उस दरिया के पार खुदा यीशु मसीह आए हैं और इतना नूर है, यकीन जाने कि दूर से दूर से इतना नूर नज़र आ रहा है।
हम्म
तो मैं अपने दोस्तों को कह रहा हूँ कि यार हमने जाना है, वो एक जो टोकरा सा होता है ना बेड़ा, उसमें बैठ के लोग जा रहे हैं। तो मैं कह रहा हूँ यार मैं जा रहा हूँ, अगर आप में से किसी ने आना है तो आ सकते हैं। तो आ, कुछ दोस्त मेरे साथ जो स्कूल के थे वो बैठ गए, तो हम जा रहे हैं खुदा यीशु मसीह की तरफ।
हम्म
तो इतना नूर, इतना नूर, मैं नूर के करीब गया हूँ।
हम्म
तो खुदा ने मुझे नूर दिखाया कि तू मेरी तरफ आ, लेकिन मैं फिर भी नहीं माना।
हम्म
यकीन जाने कि उसके बाद फिर मैंने वहाँ स्टडी को क्लियर किया, मैट्रिक मेरी क्लियर हो गई। तो फिर मैं यूहन्नाबाद में वापस आ गया। तो यूहन्नाबाद आने के बाद भी मेरी लाइफ कुछ इसी तरह से थी कि सुबह को जब उठना है तो नाश्ता भी नहीं करना, स्नूकर क्लब में चले जाना, सारा दिन स्नूकर क्लब बैट लगा के खेलना, तो रात को बारह बजे वापस घर को जाना।
हम्म
तो इसी तरह लाइफ कंटिन्यू थी, कंटिन्यू थी। तो फिर खुदावंद ने मुझे वफ़ादार दोस्त दिए, अच्छे दोस्त दिए, और वो चर्च से खिदमत में थे, तो उन्होंने मुझे कहा कि जॉन भाई आप हमारे साथ ना अटैच हो, हमारे चर्च आया करो आप।
हम्म, हम्म,
तो मुझे कहते यार आप हमारे, आप हमारे चर्च आओ, Worship करो। मैं कहता यार मुझे गाना तो आता नहीं है। तो मैं तब मैं सॉन्ग्स वगैरह ज़्यादा गाता था, गाने वगैरह,
हम्म, मतलब गीत नहीं आते थे आपको?
गीत नहीं आते थे। तो इसी तरह वो मुझे चर्च ले गए, तो मैंने कलीसिया में जाके बैठ जाना करना। उन्होंने काफ़ी मोटिवेट मुझे हर रोज़ मोटिवेट करना, यार आपने अगले संडे ना लाजमी ये गीत गाना है। मैंने कहा ठीक है। तो जब अ, ऐसा होता कि जब मुझे पता होता ना कि यार आज इन्होंने मुझे मौका देना है, तो मैं तब ना लेट जाता था। जब कलाम की बारी आती, टाइम गुजर जाए, तो मैं जाके बैठ जाता।
हम्म, कि टाइम गुजर जाए,
तो एक दिन पता नहीं क्या हुआ, जो पादरी साहब उनकी सिस्टर है, सिस्टर रेचल, उन्होंने कहा कि आज हम आपसे गीत ज़रूर सुनेंगे। उन्होंने फिर कहा कि आज हम आपसे गीत ज़रूर सुनेंगे। तो उन्होंने मेरा नाम अनाउंस कर दिया। तो मैं काफ़ी परेशान हो गया, डर गया कि मैं कैसे आगे फेस करूँगा, इतने लोग बैठे होते हैं।
परेशान थे, हाँ हाँ, कंफ्यूज हो गए, हाँ
तो उन्होंने मुझे जब मौका दिया तो मैंने गाया, आंखें बंद की और मैंने गा दिया। पता नहीं कैसा गया, समझ नहीं, लेकिन उन्होंने बड़ी तारीफ़ की। तो मुझे कहते जॉन भाई आप क्वायर में आए। तो फिर उन्होंने मुझे काफ़ी ना फोर्स किया, मोटिवेट किया, फोर्स किया कि भाई आप क्वायर में आए, खुदावंद आपको इस्तेमाल करेगा।
मोटिवेट किया, हम्म,
तो मैंने कहा यार नहीं, मैं क्या करूँगा क्वायर में आके। तो फिर आ, मैं मज़बे पे जाना शुरू कर दिया, क्वायर में खड़ा होना शुरू कर दिया। मैं क्वायर में सबसे पीछे खड़ा होता था।
हम्म,
तो जो Worship लीड करते थे वो आगे खड़े होते थे, वो भी कहते थे कि यार जॉन भाई आप गाया करो। मैं कहता था नहीं ठीक है, मैं इतने जितना अब मैं यहाँ पे खड़ा हूँ ना इतना ही मेरे लिए बड़ा काफ़ी है, आ ही जाता हूँ।
इतना ही काफ़ी है कि मैं आ ही जाता हूँ। हम्म,
तो ऐसे ही वक्त गुजरता गया और जो Worship लीड कर रहे थे उन्होंने वहाँ से स्किप कर दिया।
ओके।
तो फिर और कोई गाने वाला नहीं था क्वायर में।
हम्म,
तो फिर उन्होंने मुझे मोटिवेट किया, जॉन भाई आप ऐसे Worship किया करें। और थोड़ा आगे आगे उन्होंने मुझे आ, समझ ले के क्वायर में ना लीडर मुंतखब कर दिया, तो आप क्वायर लीडर बन जाओ।
हम्म,
मैंने कहा नहीं मुझे आता ही नहीं कुछ, मैं कैसे बनूंगा। तो फिर मैंने Worship स्टार्ट की। तो जब Worship स्टार्ट की तो फिर मैंने काफ़ी मतलब लोगों के सामने जो हिचकिचाहट होती है वो कम होना शुरू हो गई। और लेकिन मैं काम अपने मेरे फिर भी वही थे, खुदावंद को कबूल किया था, प्यार करता था, लेकिन काम नहीं छोड़े।
हम्म,
गुटखा, पान, नशेबाजी सारी करता था मैं, Worship भी करता था।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो मैं कहता था यार मुझे जो पास्टर साहब हैं हमारे, पास्टर साहब के जो वालिद साहब हैं, वो मुझे कहते थे यार जॉन भाई आप ये ना छोड़ दो।
हाँ,
मैंने कहना नहीं सर, अच्छा सर जी मैं छोड़ दूंगा। तो फिर वो उनकी डेथ हो गई, तो फिर उनके जो बेटे हैं पास्टर मरकस, वो पास्टर मुंतखब हुए, खुदा ने उनको चुना।
हाँ
तो वो भी मुझे कहते, वो आ, मेरे दोस्त थे ना बचपन के, वो तो मुझे सारा जानते थे, तो मुझे कहते थे कि यार जॉन भाई आप ना ये गुटखा पान छोड़ दो अब।
हाँ हाँ ओके, हाँ हाँ,
मैं कहता था यार खुदा एक दिन छुड़ा देगा, का एक दिन आएगा, दिन ऐसा ज़रूर आएगा।
मतलब आप विलिंग नहीं थे ना। ज, जब इंसान विलिंग नहीं होता किसी काम को करने के लिए तो वो बहुत सारे फिर उज़र पेश कर रहा होता है।
हाँ जी, ऐसे ही है। तो ऐसे ही फिर मैं उनके साथ मैंने फिर खिदमत थोड़ा सा ना, थोड़ा सा संजीदा हो गया मैं खिदमत में, लेकिन मैं नशा नहीं छोड़ रहा था, क्योंकि बारह तेरह साल से एक काम किया जाए तो उसे छोड़ना बहुत मुश्किल होता है। फिर उन्होंने एक बार मुझे कॉल की और मुझे कहा कि बदरू गिरफ्तार का एक केस आया, तो जॉन भाई हमने जाना है। मैंने कहा चले ठीक है सर चलते हैं। उन्होंने मुझे कॉल की, मैं मैं फ्रेश हुआ, तो अभी मैंने रिसेंटली गुटखा चबाया, बड़े मज़े से ना मूवी देख रहा था उसी टाइम, तो गुटखा चबा रहा था, तो मैंने कहा अच्छा, मैंने फ्रेश हुआ, कुली की और मैं चला गया। तो जब मैं उनके साथ गया हूँ तो घर में अभी मैंने पाँव एंटर किया अंदर, तो मेरा ना हेडेक काफ़ी भारा हो गया, सर में पेन होनी शुरू हो गई।
हम्म
तो मैं कह रहा था यार ये पता नहीं क्यों हो रहा है। फिर मुझे पता, मुझे सारा पता था कि क्यों हो रहा है, जानता था, लेकिन वो काम से बाज नहीं आ रहा था।
हम्म,
तो जैसे मैं बैठा हूँ तो मेरा सर भारी हो गया, तो मैंने कहा यार आज तो लगता है कि <laughs> तो मैंने Worship की, खुदा से मैं प्यार बहुत करता था, हुक्म नहीं मानता था।
बदरू समा जाएगी। <laughs> अच्छा, हाँ, लेकिन हुक्म नहीं मानते थे।
तो मैंने कहा यार खुदा मुझसे काम लेता है
अच्छा, ये इनकी बात से मुझे याद आ रहा है कि ये नाफरमान बच्चों वाली हालत है कि माँ बाप का हुक्म नहीं मानना, लेकिन उनसे प्यार जरूर करना है, उनसे तवक्कुआत बहुत सारी रखनी है, लेकिन हुक्म नहीं मानना।
ऐसे।
जॉन, आपकी बात को हम कंटिन्यू करेंगे, हमारा ब्रेक का वक्त हो गया है, तो कहीं मत जाइएगा।
ओके
बड़ी जबरदस्त गवाही शेयर कर रहे हैं भाई जॉन ताज हमारे साथ हैं और हम इनकी गवाही को सुनेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद।
सना गाएं, सना गाएं, Aao Sana Gaiin अपने मसीहा की। Aao Sana Gaiin अपने मसीहा की। जो बचाता है वही देता है जिंदगी हमेशा की।
Welcome back after the break. आप देख रहे हैं Aao Sana Gaiin और मैं हूं आपका होस्ट Pastor Asif Haroon. आपको ईद क़यामतुल मसीह बहुत ज़्यादा मुबारक हो। आज हमारे साथ है जॉन ताज और इनकी गवाही हम ले रहे हैं और ये बता रहे थे कि ये खुदा से प्यार तो बहुत करते थे लेकिन खुदा का हुक्म नहीं मानते थे, क्योंकि खुदा चाहता था कि ये अपनी ज़िंदगी पूरे तौर पर खुदा को दे और पूरे तौर पर उसके साथ रास्ती और वफादारी के साथ चले। तो फिर क्या हुआ जॉन?
सर जी, फिर ऐसे हुआ कि जब मैंने Worship की तो जो सर में पेन थी ना वो क्लियर हो गई, मुझे तो कुछ रिलैक्स महसूस हुआ।
हम्म,
मैंने कहा यार अब ठीक है, लगता है कि काम हो गया है।
अच्छा। <laughs> अच्छा,
तो जैसे वो काम फिनिश हुआ है तो हम उनके घर से निकले हैं, तो जैसे मैंने कदम बाहर रखा तो मेरे कंधे भारी हो गए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो मैंने फील किया कि नहीं आज पकड़ा गया हूँ।
हम्म। हम्म।
तो मैं मैंने फील भी किया, मुझे पता चल गया कि मुझे पता था कि मैं अंदर से खोखला हूँ, रूहानी तौर पे मैं अंदर से मुर्दा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा अच्छा, फिर मैं बैठा हूँ, मेरे जो मेरे खादम हैं पास्टर मार्क रहमत, उन्हें फील हो गया था।
हम्म।
उन्हें मैंने उन्हें अभी कहा भी नहीं, तो उन्होंने मुझे कहा कि जॉन भाई आपने ना चर्च में वेट करना है, तो एक घंटा हम प्रे में बैठेंगे, फिर आपने घर जाना।
हम्म।
मैंने कहा जी ठीक ओके। तो जैसे हम जाके चर्च में बैठे हैं, प्रेयर की है, तो यकीन जाने कि मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैं कह रहा था कि खुदावंद मैं तुझसे प्यार करता हूँ, लेकिन फिर भी ये चीज़ों ने मुझे क्यों छुआ?
हम्म।
क्या मेरे गाने में कुछ असर नहीं है कि जो मुझे अबलीसी चीज़ों ने छुआ?
हम्म।
तो मैं काफ़ी रोया, काफ़ी रो के मैंने प्रेयर की और उस टाइम मैंने खुदा से कहा कि खुदा मुझे बता मैं क्या करूं।
हम्म।
तो एक दिल से आवाज़ आई कि तू अपने गुनाहों को तर्क कर दे।
वाह वाह।
तो यकीन जाने कि मैं अक्सर खुदावंद से कहता हूँ खुदावंद मेरा ये काम कर दे, तो पहले आ, मैं कहता हूँ खुदावंद मेरा ये काम कर दे, तो हर टाइम मैं यही कहता था, खुदा मेरा काम भी कर देता था, खुदा मेरी दुआ को भी सुनता था। लेकिन उस टाइम मैंने ये सोचा कि मैं क्यों खुदावंद को कहता हूँ कि खुदावंद मेरा ये पहले काम कर, मैं फिर ये छोड़ दूँ, आप मैं ये छोड़ दूंगा।
हाँ, तो अकवात ही क्यों रखता हूँ खुदावंद से? हम्म।
तो उस टाइम मैंने सोचा कि यार पहले तुझे करना चाहिए, पहले तू खुदा को कह खुदा मैं ये तर्क करता हूँ तो मेरी ज़िंदगी में काम कर।
हम्म। यस।
तो यकीन जाने उसी टाइम मैंने बारह साल जो नशा किया, उसी टाइम मैंने उस नशे को तर्क किया अपनी लाइफ में से।
यस।
तो खुदावंद ने मुझे ब्लेसिंग से भरा और यकीन जाने के खुदावंद बड़े काम करता है जब खुदावंद मुझसे Worship का काम लेता है।
वाह वाह। हालेलुया,
तो यीशु का फजल है, खुदावंद ने मुझे खुदावंद मुझसे इतना प्यार करता है कि अब मैं कहीं भी जाता हूँ तो लोग बरकत हासिल करते हैं।
हालेलुया। ये बहुत सीखने वाली बात है जो जॉन ताज ने की है। वो कहते हैं कि मैं बिल्कुल अंदर से खोखला था, इसलिए कि मैंने अपनी जिंदगी खुदावंद को नहीं दी थी। ये परस्तिश करने का तो शौक था, गीत गाने का शौक था। अब हर गीत गाने वाला परस्तार नहीं हो सकता जॉन, ठीक?
ऐसे ही है सर,
परस्तार वो है जिसने अपना दिल खुदावंद को दिया है, जिसने अपनी जिंदगी खुदावंद को दी है।
दिल खुदा को दिया, जी जी,
और कलाम में लिखा है, खुदा ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई।
और सच्चा है
अब सच्चाई ये है कि अगर आपके, आप अंदर से गिल्टी हैं तो आप उसको एक्नॉलेज करें और उस गिल्ट को अपने अंदर से खत्म करें।
जी जी, ऐसे ही जी जी,
खुदा के पाक रूह को मौका दे कि वो आपको धोए और साफ करे, है ना?
हालेलुया,
तो ये, ये बड़ी खूबसूरत बात है, मुझे बहुत अच्छा लगा है कि इन्होंने इस बात को एक्नॉलेज किया। आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने अंदर गिल्टी रखते हुए भी एक्नॉलेज नहीं करते, ठीक?
जी जी सर, ऐसे ही है।
और गुनाहों के साथ वो जिंदगी बसर कर रहे हैं, गुनाहों के साथ वो गीत भी गाते हैं, और वो सारा कुछ वो कर रहे होते हैं पर्दे के पीछे, ठीक, और ये समझ रहे होते हैं कि शायद खुदा को कुछ नहीं पता, जबकि खुदा ओमनीपोटेंट है, ओमनी साइंस है, वो सब कुछ देखता है, ही is omni presence, वो हर जगह मौजूद है।
ऐसे कुछ नहीं पता, दिलों को जानता है,
तो हम खुदा से कुछ छुपा नहीं सकते, है ना।
नहीं सकते, ऐसे ही है।
और ये वो बाप है जिसकी नजर में सारी चीजें रहती हैं, ठीक।
यस हालेलुया।
तो मुझे बहुत अच्छी लगी है इनकी गवाही और मैं ईमान रखता हूं कि आपने भी इनकी गवाही के वसीला से बरकत पाई। एक और बात आपने बड़ी खूबसूरत की कि आपको कुछ ऐसे दोस्त मिले जो आपको यीशु के पास लाने में मददगार साबित हुए।
मदद का
तो आपकी बात से मुझे याद आ रहा था कि बरनाबास वो शख्स था जो पौलुस को कलीसिया के अंदर लेके आया था, इसलिए कि पौलुस जब साउल था तो वो कलीसिया को मारना चाहता था, और अब जब पौलुस की जिंदगी बदल गई तो कलीसिया उससे वैसे ही बड़ी डरती थी, खौफ ज्यादा थी।
जी जी ऐसी है, मारता था जी,
वो समझते थे कि अब भी शायद ये वही साउल है और शायद इसने कहीं छुरा खंजर छुपाया होगा, वो खंजर निकालेगा और हमें मार डालेगा।
साउल है, छुपाया, मार देगा
इसलिए कलीसिया उससे डरती थी और कोई उसको पसंद नहीं करता था।
जी,
लेकिन बरनाबास वो शख्स था जो पौलुस को कलीसिया के अंदर लेके और उसने इंट्रोड्यूस करवाया, है ना।
अंदर लेके
एक स्कॉलर कहते हैं कि show me your friends and I will show your future, मुझे अपने दोस्त दिखाओ, मैं तुम्हें तुम्हारा मुस्तकबिल बताऊंगा।
जी जी
तो हमारी जिंदगी में कुछ ऐसे दोस्त आने चाहिए जो हमें हमारे मुस्तकबिल की तरफ, है ना, जो प्रोफेटिकली हमें आगे लेके चलें और जिनकी तरबियत में, जिनकी दोस्ती में हम खुदावंद को पालें।
हालेलुया। दो समझ जी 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 ऐसे जी जी
और जो राह, जो दोस्त हमें यीशु के पास ले जाते हैं ना जॉन, उससे बड़ा मोहसिन कोई और नहीं हो सकता, है ना।
क्या आमीन हालेलुया
तो प्रेज द लॉर्ड, बड़ी जबरदस्त गवाही है आपकी। अब मुझे ये बताइए, ये गीत यीशु तो मेरा जोर बन जा, जो आज छोटे छोटे बच्चे भी गाते हैं, चर्चिज में भी गाया जाता है, तो इस गीत के पीछे क्या आइडियाज थे, किस तरह से आपको ये इसकी शायरी मिली, इसकी कॉम्पोजिशन किसने की है, इस इस गीत को लिखने वाला कौन है?
जी जी। इस गीत को लिखने वाला तारक भाई हैं, उन्होंने काफ़ी मुझे लिरिक्स दिए हैं।
ओके,
सूली पे लटका जो मेरा खुदा है।
तो इसकी कॉम्पोजिशन किसने की है?
अ, इसकी कंपोजिशन उस्ताद हरून है, जो मेरे टीचर हैं, अ, जो मुझे हारमोनियम सिखाते हैं।
अच्छा अच्छा, ओके। तो कैसे आपके दिल में आया कि आप इस गीत को गाएं?
बस खुदावंद ने गाइड किया कि कर दे, तो मैंने फिर वो गीत कर दिया। तो खुदावंद ने इतनी ब्लेसिंग दी लोगों को, मैं मुझे खुद नहीं था पता कि इस गीत में क्या है, लेकिन जब खुदावंद ने जब इस गीत को गाया तो पता चला कि खुदावंद के, और मेरी जो ख्वाहिश थी ना, मैंने ज़िंदगी में एक ख्वाहिश रखी थी, खुदावंद जब मैं तेरी Worship करूं तो खुदावंद मुझे लोग मैसेज करे, कॉल करे कि भाई आपने जो गीत गाया उससे हमने बड़ी बरकत पाई। ये मेरी एक डिज़ायर थी। और यकीन जाने कि जब मैंने ये गीत गाया तो इतने मैसेज खुदा ने पूरा कर दिया, इतने मैसेजेस आउट ऑफ कंट्री से कि हमने अपनी ज़िंदगी को तब्दील किया, हमने हम हमने ये बरकत हासिल की गीत सुन के।
उस ख्वाहिश को पूरा कर दिया खुदा ने। सही है, हाँ हाँ।
तो यकीन जाने कि मैं एक दफ़ा फिर चर्च में गवाही देते हुए ना रो पड़ा कि खुदावंद कितना प्यार करता है।
हम्म।
ये अगर अगर हम खुदा के साथ वफादार हैं तो खुदा हमें सरफराजी देता है।
वफादार रहे तो। यस, आमीन आमीन। तो आज मेरा ख्याल है जॉन, बहुत सारी ऐसी रूहें हैं जो तड़प रही हैं इस बात के लिए कि खुदावंद तुम अपना जोर मुझे दे, है ना?
हालेलुया। ऐसे ऐसे।
क्योंकि हम अपनी ताकत से, अपने इल्म से, अपने टैलेंट से कुछ भी नहीं कर सकते, ना किसी को जीत सकते हैं, ना किसी को इम्प्रेस कर सकते हैं।
जी जी। ऐसे ही है।
ये उसका फजल है जो हमें संभालता है और उसके कलाम की कुदरत लोगों को छू लेती है और फिर जिंदगियों में काम होता है।
जी जी।
तो मैं चाहूंगा कि आप अगर हमारे नाजरीन के लिए इसको गुनगुनाएं तो बहुत बाबरकत बात होगी।
बहुत ही खुदा ने खूबसूरत गीत दिया, तो मेरा ईमान है कि बहुत से लोगों ने बरकत पाई और मैं शुक्रगुजारी करता हूँ खुदावंद की, जिस खुदा ने मुझे ये गीत नवाजा कि और उस गीत के वसीला से काफ़ी लोगों ने बरकत ब्लेसिंग हासिल की और मैं इसमें बड़ी खुशी महसूस करता हूँ और खुदावंद का शुक्र करता हूँ। आए मिलकर एक बोल गाएंगे गीत का। यसु तू मेरा जोर बन जा, यसु तू मेरा जोर बन जा, कदे जंग इबलीस तो न हारा, कदे जंग इबलीस तो न हारा, यसु तू मेरा जोर बन जा, यसु तू मेरा जोर बन जा, पाक रूह दियां दे तलवारां, पाक रूह दियां दे तलवारां, यसु तू मेरा जोर बन जा, यसु तू मेरा जोर बन जा, यसु तू मेरा जोर बन जा। हालेलुया।
वाह जी वाह, वाह जी वाह। जी जॉन, अभी तक कितने गीत आपने किए हैं?
मैंने दस गीत किए हैं और इस गीत को सबसे ज़्यादा फेम मिला है, तो खुदा उनकी शुक्रगुजारी है।
हम्म, सही, वेरी गुड, वेरी गुड। तो चूंकि ईद क़यामतुल मसीह आज मना रहे हैं हम, तो ईद क़यामतुल मसीह के हवाले से भी आपने कुछ को गीत रिकॉर्ड किया था?
आ, जी सर, रिसेंटली मैंने किया है। आ, बहुत ही खूबसूरत खुदा ने अल्फाज दिए हैं, जागो जागो नी कवारियो यसु जी उठिया।
हम्म, हाँ हाँ,
तो मैं आपको एक गुनगुना के सुनाता हूँ।
why not, why not.
ये जो गीत है जागो जागो नी कवारियो यसु जी उठिया, ये मेरे साथ फयाज भाई हैं, उनके लिरिक्स हैं और उन उन्होंने मेरे साथ मिलकर ये गीत गाया है। तो मैं आपको सुनाना चाहूँगा, यकीनन आप बरकत हासिल करेंगे। जागो जागो नी कवारियो यसु जी उठिया, जागो जागो नी कवारियो ਯਸੂ ਜੀ ਉਠਿਆ। ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਓ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਓ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਯਸੂ ਜੀ ਉਠਿਆ ਜੇ। ਜਾਗੋ ਜਾਗੋ ਨੀ ਕਵਾਰੀਓ ਯਸੂ ਜੀ ਉਠਿਆ। ये है, बहुत खुदा ने बरकत दी है इस गीत को भी।
<laughs> वाह जी वाह, वाह जी
खुदा का शुक्र है, यीशु का फजल है।
वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। जागो जागो नी कंवारियो। ये बात दरअसल, अ, हो रही है ईमानदारों की। ईमानदारों को कंवारियां इसलिए कहा गया है क्योंकि ईमानदार जो है वो मसीह की दुल्हन है।
यस,
कलीसिया ज़मीन पर मसीह की दुल्हन है और मसीह बहुत जल्द अपनी दुल्हन को लेने के लिए आ रहा है।
ऐसे।
वो मुर्दों में से जी उठा है, वो किब्रिया की दाहिनी तरफ बैठा है और बहुत जल्द आपको, मुझे, हम सबको लेने के लिए आ रहा है और हमें तैयार रहना है। मैं उम्मीद करता हूं कि आज के प्रोग्राम के वसीला से आपने बरकत पाई है। John, thank you very much for joining us और खुदा आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे और इसी तरह अपने जलाल के लिए बढ़ाता चला जाए।
Thank you sir. आमीन।
आप सबका भी बहुत शुक्रिया और ईद क़यामतुल मसीह आपको बहुत ज़्यादा मुबारक हो। अगले प्रोग्राम में मिलते हैं एक नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए खुदावंद आपका निगहबान।
Aao Sana Gaiin अपने मसीहा की, Aao Sana Gaiin अपने मसीहा की। जो बचाता है वही देता है जिंदगी हमेशा की।